नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
पलामू नियोजन कार्यालय में 16 जनवरी को लगेगा भर्ती कैंप। पलामू जिला नियोजन कार्यालय के द्वारा आगामी 16 अगस्त दिन बुधवार को जिला नियोजन कार्यालय परिसर मेदिनीनगर में एक दिवसीय भर्ती कैंप का आयोजन किया जाएगा। भर्ती कैंप में टाटा मोटर्स, जमशेदपुर सहित चार विभिन्न कंपनियों में कुल 570 पदों पर बेरोजगार अभ्यर्थी का चयन किया जाएगा। उक्त पदों पर दसवीं, बारहवीं, आईटीआई, डिप्लोमा होने के साथ साथ 18 से 30 वर्ष के अभ्यर्थियों का चयन किया जाना है। चयनित अभ्यर्थियों को दस हजार से लेकर पंद्रह हजार रुपये तक वेतन के साथ साथ अन्य सुविधाएं भी मिलेंगी। जिला नियोजन पदाधिकारी धनंजय कुमार ने बताया है कि भर्ती कैंप में शामिल होने के इच्छुक अभ्यर्थी का Jharkhand के किसी भी नियोजनालय से संबंधित निबंधित होना आवश्यक है। आवेदक को अपने साथ शैक्षणिक प्रशैक्षणिक certificate, Aadhaar card, passport size photo, नियोजनालय का निबंधन कार्ड एवं बायोडाटा लाना है। विशेष जानकारी के लिए अभ्यर्थी जिला नियोजन कार्यालय पलामू में जाकर संपर्क कर सकते हैं। पंचायत सचिवालय स्वयंसेवक का भिक्षाटन। राज्य स्तरीय पंचायत सचिवालय स्वयंसेवक ने शनिवार को पांच सूत्री मांग को लेकर भिक्षाटन किया। अठारह हजार पंचायत सचिवालय स्वयंसेवक मोराबादी में एकजुट हुए। इसके बाद कटोरा लेकर सभी अल्बर्ट एका चौक से होते हुए राजभवन पहुंचे। इस दौरान अध्यक्ष चंद्रदीप कुमार ने कहा है कि पंचायत सचिवालय स्वयंसेवक अपनी मांगों को लेकर 8 जुलाई से राजभवन के समक्ष अनिश्चितकालीन धरना पर बैठे हैं, लेकिन सरकार ने हमारी एक नहीं सुनी, इसलिए आज हम भिक्षाटन कर रहे हैं। आगे कहा है कि अगर सरकार भिक्षाटन से भी नहीं सुनी तो फिर वे मुख्यमंत्री का आवास घेरेंगे। मालूम हो कि पंचायत स्वयंसेवक ने 28 जुलाई और 3 अगस्त को अपनी मांग को लेकर विधानसभा का घेराव किया था। झामुमो ने बेबी देवी पर लगाया दाव, 17 को करेंगी नामांकन। जगरनाथ महतो के निधन से खाली डुमरी विधानसभा सीट पर उपचुनाव के लिए 5 सितंबर को मतदान होना है। इसके लिए नामांकन प्रक्रिया शुरू हो गई है। मंत्री बेबी देवी Jharkhand मुक्ति मोर्चा उम्मीदवार के रूप में 17 अगस्त को अपना नामांकन पत्र दाखिल करेंगी। नामांकन के समय इंडिया की पूरी ताकत डुमरी में दिखे, इसकी तैयारी भी की जा रही है। बता दें, झामुमो के केंद्रीय प्रवक्ता मनोज पांडे ने कहा है कि डुमरी में कोई लड़ाई ही नहीं है, क्योंकि वह टाइगर जगरनाथ महतो की कार्यभूमि है। झामुमो की जीत में कोई किंतु परंतु की बात नहीं है। जब आजसू और भाजपा ने मिलकर चुनाव लड़ा तब भी झामुमो ने उन्हें हराया है। डुमरी झामुमो की परंपरागत सीट है।
Jharkhand में 250 मुर्दों का आयुष्मान भारत के तहत हुआ इलाज। Jharkhand में मुर्दों के मुफ्त इलाज पर स्वास्थ्य मंत्री का बेहद ही हल्का जवाब सामने आया है। उन्होंने बेहद कैजुअल तरीके से बोला है, कार्रवाई होगी। हालांकि जब पत्रकार उनसे ये सवाल करते हैं कि इस तरह के मामले आपके ही विभाग में क्यों होते हैं, तो वे पत्रकार पर बीजेपी का आदमी होने का आरोप लगाते हैं। बता दें, स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता एक बार फिर से विवादों में घिर गए हैं। दरअसल सीएजी की रिपोर्ट में ये बात सामने आई है कि Jharkhand के विभिन्न अस्पतालों में 250 मुर्दों का इलाज आयुष्मान भारत स्कीम के तहत मुफ्त किया गया। इस बारे में जब स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता से सवाल किया गया तो उन्होंने बेहद ही गैर जिम्मेदार तरीके से जवाब दिया है। इतना ही नहीं, उन्होंने सवाल करने वाले पत्रकार को बीजेपी का खास आदमी तक बता दिया। इस मामले में बीजेपी ने गंभीर सवाल उठाए हैं। डुमरी विधानसभा उपचुनाव को लेकर मुख्यमंत्री आवास पर इंडिया गठबंधन दलों की बैठक। Ranchi में Jharkhand इंडिया दलों की बैठक आयोजित की गई है। यह बैठक मुख्यमंत्री आवास में हो रही है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के साथ गठबंधन के तमाम नेता बैठक में शामिल हुए हैं। बैठक में डुमरी विधानसभा उपचुनाव पर मुख्य रूप से चर्चा हुई है। बता दें, मुख्यमंत्री आवास पर डुमरी विधानसभा उपचुनाव को लेकर इंडिया गठबंधन दलों की बैठक आयोजित की गई। इस बैठक में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के साथ साथ महागठबंधन के कई नेता और मंत्री भी शामिल हुए। इस बैठक में यह सहमति बनी है कि इंडिया गठबंधन के गठन के बाद डुमरी में पहली बार एनडीए से चुनावी मुकाबला होने जा रहा है। ऐसे में इंडिया गठबंधन में शामिल सभी राजनीतिक पार्टियां एकजुट होकर डुमरी में एनडीए को एक लाख से ज़्यादा मतों से पराजित करेगी। वहीं कांग्रेस विधायक दल के नेता आलमगीर आलम ने कहा है कि ये जीत दिवंगत जगरनाथ महतो को सच्ची श्रद्धांजलि होगी। प्राकृतिक आपदा से हुआ नुकसान तो किसान घबराए नहीं। किसानों को अब नहीं घबराना है, क्योंकि हेमंत सोरेन सरकार Jharkhand राज्य फसल राहत योजना लेकर आई है। इस योजना के अंतर्गत किसानों का निबंधन व आवेदन की प्रक्रिया शुरू हो गई है। प्राकृतिक आपदा, अधिक बारिश, ओलावृष्टि समेत अन्य प्राकृतिक कारणों से फसल को क्षति पहुंचने पर योजना अंतर्गत आवेदन करने वाले किसानों को सरकार की ओर से मुआवजा राशि मुहैया कराई जाएगी। योजना अंतर्गत किसान न्यूनतम 10 डिसमिल से लेकर अधिकतम 5 एकड़ तक की फसलों का आवेदन कर सकते हैं। बताते चले कि फसल राहत योजना Jharkhand सरकार की महत्वाकांक्षी योजना है। Jharkhand सरकार इस योजना को किसान वर्ग को ध्यान में रखते हुए बीते वित्तीय वर्ष 2022-23 में शुरू किया है। योजना अंतर्गत खरीफ की दो फसलों धान व मकई को आच्छादित किया गया है। योजना अंतर्गत 30 से 50 प्रतिशत तक फसल क्षति होने पर आवेदक किसान को प्रति एकड़ पर तीन हजार रुपये तथा 50 प्रतिशत से अधिक फसल क्षति होने पर प्रति एकड़ पर चार हजार रुपये सहायता राशि दी जाएगी।
बिहार Jharkhand के मध्य जोन इलाके में टूट चुकी है नक्सलियों की कमर। बिहार Jharkhand के मध्य जोन के इलाके में नक्सलियों की कमर पूरी तरह टूट चुकी है। यह बातें गया से सहयोगी नक्सली अनिल यादव के साथ गिरफ्तार नक्सली संगठनों के सेंट्रल कमेटी के सदस्य प्रमोद मिश्रा ने कही है। प्रमोद मिश्रा की गिरफ्तारी के बाद विभिन्न सुरक्षा एजेंसियों से जुड़े अधिकारियों ने उनसे पूछताछ की है। उसने बताया है कि मध्य जोन में अब कोई प्रमुख नक्सली नहीं बचा। इलाके में सुरक्षा बलों के इतने कैंप स्थापित हो जाने की वजह से नक्सलियों का मूवमेंट थम गया है। नक्सलियों को संगठन में बहाल करने के लिए अब कोई नया कैडर नहीं मिल रहा है। प्रमोद मिश्रा ने यह भी बताया है कि सुरक्षा कारणों से वह बिहार से सरांडा जंगल नहीं पहुंच सका। सरांडा जाकर उनकी योजना नक्सलियों के शीर्ष नेताओं के साथ मिलकर संगठन विस्तार को लेकर बैठक करने की थी। Jharkhand के नौ सौ बानवे शिक्षक फर्जी लोकेशन पर बना रहे हैं हाजिरी। राज्य के सरकारी स्कूलों के नौ सौ बानवे शिक्षक लगभग दो महीने से अपने लोकेशन से इधर उधर हुए बिना उपस्थिति बना रहे हैं। शिक्षा विभाग ने ऐसे शिक्षकों को चिन्हित कर लिया है। शिक्षकों द्वारा फर्जी लोकेशन के आधार पर उपस्थिति बनाने की संभावना जताई जा रही है। इसे शिक्षा सचिव ने गंभीरता से लिया है और सभी जिलों को निर्देश दिया गया है। जिलों को भेजे गए पत्र में कहा गया है कि विभिन्न स्रोतों से प्राप्त जानकारी आधार पर राज्य स्तर पर समीक्षा में पाया गया है कि जीपीएस तथा समय और तिथि में बदलाव कर उपस्थिति दर्ज की जा रही है। यह दंडनीय अपराध है। सभी जिलों को ऐसे शिक्षकों की लिस्ट भी जारी कर दी गई है। इसकी जांच करने का निर्देश दिया गया है। डीईओ और डीएससी को स्वयं या अपने अधीनस्थ विश्व स्तर पदाधिकारी से इसकी जांच कराने के लिए कहा गया है। वहीं स्कूल जाकर पूरे मामले की जांच कर रिपोर्ट देने को कहा गया है। शिक्षक के दोषी पाए जाने पर कार्रवाई कर जानकारी भी देने का निर्देश दिया गया है। Jharkhand के सात जिलों के ओबीसी अभ्यर्थियों को ईडब्ल्यूएस के तहत मिलेगा आरक्षण। कैबिनेट ने राज्य के सात जिलों में पिछड़ा वर्ग को जिला स्तरीय नियुक्तियों में आर्थिक रूप से पिछड़ा वर्ग ईडब्ल्यूएस कोटे के तहत आरक्षण देने का फैसला किया है। लोहरदगा, गुमला, सिमडेगा, पश्चिमी सिंहभूम, dumka, लातेहार व खूंटी में पिछड़ा वर्ग के अभ्यर्थी ईडब्ल्यूएस के लिए आरक्षित दस फीसदी सीटों के तहत आवेदन दे सकेंगे। हालांकि इसके लिए पिछड़ा वर्ग के अभ्यर्थियों को ईडब्ल्यूएस की अर्हता पूरी करते हुए प्रमाण पत्र भी देना होगा। उल्लेखनीय है कि इन जिलों में आरक्षण के लिए बने जिला रोस्टर में पिछड़ा वर्ग को कोई आरक्षण नहीं मिला है। इन सात जिलों में रहने वाले पिछड़ा वर्ग के लोगों को ईडब्ल्यूएस कोटे से आरक्षण का लाभ अब मिलेगा। जमशेदपुर में 16 अगस्त से टॉक टू डीसी कार्यक्रम। जमशेदपुर के उपायुक्त मंजूनाथ भजंत्री ने विशेष अभियान में अब तक की प्रगति की समीक्षा की है। गत 14 जुलाई से 14 अगस्त तक छूटे हुए बच्चों का शत प्रतिशत जन्म प्रमाण पत्र निर्गत करने के आंकड़े देखे गए। जन्म एवं मृत्यु के पंजीकरण चल रहे अभियान के प्रगति का मूल्यांकन किया। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से आयोजित बैठक में DDC Manish Kumar, ADC Jaideep Tigga, civil surgeon doctor Jujhar Manjhi, जिला सांख्यिकी पदाधिकारी अरुण द्विवेदी, सभी प्रखंड विकास पदाधिकारी, अंचल अधिकारी, एमओआईसी तथा अन्य संबंधित पदाधिकारी शामिल रहे। उपायुक्त ने प्रखंडवार जन्म एवं मृत्यु निबंधन में प्राप्त आवेदनों एवं उनके निष्पादन की गहन समीक्षा की गई है। हजारीबाग में जंगली हाथियों के झुंड ने बुजुर्ग को मार डाला। जंगली हाथियों का उत्पात थमने का नाम नहीं ले रहा है। लगातार इस क्षेत्र में हाथियों की तबाही जारी है। शुक्रवार रात बरकट्टा प्रखंड के गोरहर से आए पंद्रह हाथियों के झुंड ने शनिवार सुबह एक बुजुर्ग को पटक कर मार डाला। वहीं इस घटना से क्षेत्र के लोग दहशत में हैं। बता दें कि शनिवार सुबह लगभग पाँच बजे टाटी झरिया के बेडमका अंतर्गत पश्चिमी वन प्रमंडल के धोमिनिया टांड जंगल में हाथियों ने पचहत्तर वर्षीय बुजुर्ग को कुचल कर मार डाला है। बताया जा रहा है कि टाटी झरिया प्रखंड के सिमरा ढाबा गांव में पंद्रह हाथियों ने शनिवार सुबह दो बजे पहुंचे। वहां हाथियों के झुंड ने सिमरा ढाबा सरकारी स्कूल का दरवाजा तोड़कर एक क्विंटल चावल और चालीस किलो आलू भी खा गया। इसके अलावा बेडमका के भांजी टोला में हाथियों के झुंड ने प्रयाग महतो, रंजीत प्रसाद, विनोद महतो का घर ध्वस्त कर दिया है। धन्यवाद।